प्रियंका जी ने आज एक इंटर्वी दिया, उसमें कही तरह के आउट लगाये हैं, के द्रेसरकात्रा आप कैसा बेंटेस हैं? देखे, ऐसा धान में आ रहा है कि बिल्कुल एक सोची समझी रणनिती के तहत, कॉंग्रेस पार्टी और गांधी परिवार, देश में एक नकारात्मक्ता का नरेटिव तैयार करना चाहता है, मैं तो प्रियंका जी को यह पूछना चाहता हूँ, कि उन्होंने आज जो सारी बाते बताई, क्या कभी इन बातों की चर्चा उन्होंने, जहां उनका राज है महाराष्ट, उनके बरों से चर्चार के साथ कभी उन्होंने इसकी चर्चा की क्या, क्योंकि अगर हम देखे तो जो बाते वो कह रहे थी सबसे ज़्यादा उन बातों को महाराष्ट में पाया जाता है आज महाराष्ट की अवस्ता क्या है? देश में कोरोना की जितनी मौते हुई है उसमें तकरीबन 48-40 प्रतिशत मौते अकेले महाराष्ट में हुई है देश में कोरोना के पूरे जितने मामले जितनी केसेस हुई है उसमें से करीबन 35-40 प्रतिशत केसेस भी महाराष्ट में हुई है और आज भी समूचे देश में कोरोना के जितने एक्टिव पेशंट है उसमें से तकरीबन 35-37 प्रतिशत पेशंट ये महाराष्ट में है और जब पिछली वेव में महाराष्टर सबसे ज़्यादा कोरोना से प्रताडित था तो फिर महाराष्टर ने इसके तैयारी क्यों नहीं कि प्रियंका जी ने, राहूल जी ने, सुनिया जी ने, मनमोहन जी ने जिनोंने पिछले चार दिनों में नरेटिव तैयार करने के लिए प्रेस कॉन्फरेंसेस की या पत्र लिखे, मैं सबाल पूछना चाहता हूँ ये सारी सला उन्होंने महाराष्ट को क्यों नहीं दी आप देखे, टेस्टिंग की बात होती है, नवंबर में अगर हम मुंबई देखे तो मुंबई का टेस्टिंग 12,000 है, एवरेज, दिसंबर में 14,000 है, जनवरी में 15,000 है, फरवरी में 15,000 है और पिछले साथ दिनों में मुंबई का एवरेज टेस्टिंग ये मात्र 45,000 है और 18% rate of infection है 18% rate of infection के साथ 2 करोड की आबादी वाली मुंबई में अगर मात्र 45,000 होता होगा तो मामली कौन छुपा रहा है आज मुंबई में और महाराष्ट में जो यहाँ पर labs है उन labs को कहा गया है कि एक सीमा के बार वो टेस्टिंग नहीं कर सकते महाराष्टर जैसे अगडे राज्य में 7 से 10 दिन कोरोना के रिपोट आने के लिए लग रहे है आज महाराष्ट में बेड्स उपलब दा नहीं है वेंटिलेटर सुपलब दा नहीं है ऑक्सिजनेटेट बेड्स नहीं है तो जो महाराष्टर सबसे ज़्यादा प्रताडित था जहां सुनिया जी की सरकार चलती है कि उसके जिम्मेदारी नहीं थी और आज भी आप देखिए आज भी महाराष्ट में कही पर भी सरकार का अस्तित्व जो है वो हमका नजर नहीं आता और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले ये सला प्रियंग काजी ने महाराष्ट को देनी चीए थी क्योंकि अगर महाराष्ट के आकड़े ये देश के आकड़ों से हटा दिये जाए तो ऐसा लगता है कि देश में कुरोना के मामले तो है लेकिन बहुत कम है और जैसे ही महाराष्ट के आकड़े उसमें एड़ हो जाते है तो फिर हमारी तुन्ना कुछ देशों के साथ शुरू हो जाती है और इसलिए मुझे लगता है अपना फेलियर अपनी सरकार का फेलियर ये अगर अपने गिरेबान में जाक कर प्रियंका जी इसके उपर विचार करती तो शायद इस परकार की प्रेस कांफरंस और इस परकार का नकारात्मक नरेटिव देश के लिए और तयार नहीं करती परिसीती है चातिस गड़ में 36 गड़ में भी उनका राज है ना 36 गड़ में mortality rates 7 दिन में 3 times बड़ा है मैं कोई आकड़ों की जद्दो जहर नहीं करना चाहता लेकिन ये जो नकारात्मक narrative तयार करके मानो सारा का सारा केंदर सरकार करती है ये बताने का प्रयास और अपनी असफलताओं को चुपाने का प्रयास जो होता है लोगों को ऐसे करोना के समय इतनी ओची राजनिती ये पसंद नहीं आती देखिए Remdesivir ये patented drug है और विदेशी कमपनी के patent के आधार पर यहाँ पर कुछ लोगों को उसका license मिला था और इसलिए यहाँ पर maximum export के units थे हम लोग उसके manufacturer थे हम consumer नहीं थे उसके हम उसको export करते थे लेकिन जैसे ही सरकार के ध्यान में आया कि हमको Remdesivir के आवशकता है तो सरकार ने तुरंद clause invoke किया export ban किया और देश में additional licenses दिये और आप 11 लाख Remdesivir की बात करते कि वे Remdesivir export हुए देश के अंदर 7 दिनों में हमने 1,5 लाख से 3 लाख Remdesivir प्रति दिन इतनी क्षमदा को बढ़ाया भारत सरकार ने माननियम मुदी जी के नेत्रतु में 3 लाख Remdesivir प्रति दिन का production हमने शुरू किया है और ये अभूत पुर हुआ है और ये भारत ने हिम्मत दिखाई है कि एक patented drug को भी भारत ने स्पष्ट रूप से कहा कि अब हमारे आख pandemic है हम pandemic act इन्वोक करते है कि जगव अब हर दिन 3 लाख तयार हो रहे है इसके और अगर ज़्यादा ध्यान दिया होता और अगर ये समझ लिया होता कि Remdesivir हमारे export के लिए ही major बंता था तो शायद इस प्रकार का आरोप नहीं जड़ा जाता देखे कुल मिला कर अगर oxygen की परिस्तिती हम लोग देखे तो हमारे प्रधान मंत्री जी के नित्रुतू में हमने हमारी क्षमता को 110 प्रतिशक तक बढ़ाया है oxygen की और industrial oxygen को बड़े पहमाने पर रोक कर उसको राज्यों को देने के कोशिश किये और इतना ही नहीं तो अगर आप देखे तो महराष्ट जैसा जो सबसे ज़्यादा प्रभावित राज्य यहां पर है सबसे ज़्यादा oxygen केंद्र सरकार ने अलग-लग राज्यों से उसको अलट करवा है उसके बाद आप देखेंगे तो दिल्ली जैसे राज्यों को भी बड़े पैमाने पर oxygen मिल रहा है और इसमें सबसे ज़्यादी बड़ी बाद भारत की इस strength को प्रियंका जी क्यों नहीं देखती मात्र साथ दिनों में भारत ने oxygen express तयार की और आज आप विचार कीजिए oxygen का लोजिस्टिक यह अगर हम train के माध्यम से करे तो हमारा turn over time आदा हो जाएगा हमारी efficiency 200 times बढ़ेगी यह भारत ने 7 दिन में करके दिखाया मैं मोदी जी का और प्यूज गोईल जी का अभिनदन करना चाहता हूँ और अब यह oxygen express एक ऐसा logistics हमारे लिए एक tool तैयार हुआ है कि जिसके कारण हम बड़े पैवाने पर oxygen को देश के सारे भागों में ले जा सकते है लेकिन मैं यह का जी को पूछना चाहता हूँ आज इतने राज्यों में उनकी सरकार है क्या किसी ने प्रयास किया क्या किसी ने उनके उनके राज्यों में oxygen generation plants लगे ऐसा प्रयास किया मैं महाराष्ट की बात आपको बताना चाहता हूँ देखे पैंडमिक में पिछली वेव में महाराष्टर में यह ध्यार में आया था कि oxygen की कमी पढ़ती है महाराष्टर सरकार ने घोशना की बजट में पैसा हम आवंटित कर रहे है लेकिन कोई पैसा दिया नहीं आज कही पर भी medical colleges में या किसी भी प्रकार के कोई जो हमारी स्वास सुईदाय है कही पर भी इसकी विवस्ता नहीं हुए मैं इतना ही नहीं ये भी आगे बढ़कर कहना चाहता हूँ कि इतने बड़े वेव के बाद क्या हमने infrastructure में बढ़ोत्री किये है महाराष्ट में नहीं कि केंदर सरकार ने देखे 2014 से लगातार देश के health infrastructure में बढ़ोत्री किये 2014-15 में देश में मात्र 381 medical college थे आज 565 medical college है तकरीबन 50% के बढ़ोत्री हम लोगों ने किये अंडर graduate sheet में 57% के बढ़ोत्री हुए post graduate sheet में 59% के बढ़ोत्री हुए आज 15 aims काम कर रहे अगर भारत सरकार ये नहीं करती आज आप construction तो कर लेंगे doctors कहां से लाएंगे अगर ये doctors की संख्या इतने बड़े पैमाने पर मोदी जी की दूरदर्शिता के कारण नहीं बढ़ी होती तो आज किस कगार पर हम खड़े होते अब मैं अगर उल्टा सवाल पूछू तो राजनिती दिखेगी पर प्रियंका जी इतने वर्ष आपके परिवार का राज रहा इतने वर्षों में आपने कितने डॉक्टरों को तयार किया कितने medical college तयार किये आपने इतने सालों में जितने medical college तयार किये उससे दुगने medical college ये अगर मोदी जी पाथ साल में तयार करते है तो तयारी किसने नहीं की और तैयारी किसने की और कौन किसको सवाल पूछने का अधिकारी है ये पूछना चाहते हो देखें वैक्सीन के एक्सपोर्ट पर हमारे एक्सपोर्ट पर हमारे एक्सटरनल अफेर्स मिनिस्टर ने बहुत स्पष्ट शब्दों में जवाब दिया है चुकि हम वैक्सीन का रा मट्रियल इंपोर्ट करते है तो भारत ये तो नहीं कह सकता कि हम इंपोर्ट करेंगे लेकिन आपको वैक्सीन नहीं देंगे लेकिन जैसे ही ये ध्यान में आया तो भारत ने स्पष्ट रूप से बाकी देशों को बताए कि हम नहीं दे सकते लेकिन उसके साथ-साथ मैं सवाल पुछना चाता हूँ कॉंग्रिस पर्टी को जब मोदी जी कह रहे थे कि देश में वैक्सिन तयार होगी तो मजाक उड़ाने वाले ये कॉंग्रिस ही थे जब भारतिय कंपनियों ने और सरकारी कंपनिय ने वैक्सिन तयार किया तो ये वैक्सिन हम नहीं लेंगे कहने वाले ये कॉंग्रिस परटी थी इस वैक्सिन का मजाक उड़ाया गया मानो हमारे देश के क्षमता ही नहीं है आज दुनिया ने हमारी क्षमता का लुहा माना और आज जब हमारे लोगों को 12 करोड से ज़्यादा वैक्सिनेशन कर दिया है और केंदर सरकार ने 70 करोड वैक्सिन की तयारी करके रखिये अभी परसों आप लोगों ने देखा होगा और जितने वैक्सिन लगेंगे उतने वैक्सिन हम प्रोडक्शन भी कर रहे है और उसके साथ साथ अब बाकि जो वैक्सिन प्रोड्यूसर से उनको भी दिया गया है और सबसे बड़ी बात दिखें जो विदेशी वैक्सिन है उसका जो लॉजिस्टिक्स है इसमें कुछ वैक्सिन माइनस 70 डिग्री में रखनी पड़ती है हमारी वैक्सिन जो तयार हुई इसका लॉजिस्टिक्स सबसे आसान था क्योंकि भारतिये कंडिशन्स को ध्यान में रखते हुए तयार हुई और इसलिए इतना बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन का प्रोग्राम हम तय कर पाए और उसको हम कार्यान भी कर रहे है पर मैं सवाल पूछना चाहता हूँ प्रियंका जी अगर वैक्सिन के उपर बोल रही है तो मैंने तो प्रियंका जी का वैक्सिन लेते हूँ फोटो अभी तक दिखा नहीं क्या उन्होंने वैक्सिन लिया है अगर लिया है तो कौनसी कंपणी का लिया है देश की किसी कंपणी का लिया है राउल जी ने देश की कंपणी का लिया है मेरे तो द्यान में नहीं आया पर लिया है तो बहुत मुझे खुशी होगी लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आती गांधी परिवार को और कॉंगरेस पारटी को देश के वैक्सीन से इतनी नफरत क्यों है? देश के वैक्सिन को इतना कम क्यों देखते हैं क्यों आखते हैं क्यों पहले दिन से हमारी क्षमता होते हैं अभी राहूल गांदी कहते थे देश की वैक्सिन नहीं चाहिए सारी विदेशी वैक्सिन लाओ क्यों किस चीज के लिए आज हमारी वैक्सिन ने हमारे देश का नाम अगर हमारे यह वैक्सिन तयार नहीं होती तो हमारी 135 करोड ज़व जनता है कोई भी दुनिया का देश हमारे लिए इतनी वैक्सिन तयार नहीं कर सकता और इसलिए मुझे लगता है वैक्सिनेशन पर प्रदान मंत्री मोदी जी को धन्यवाद देना चाहिए उनका अभार देक करना चाहिए न कि उसके उपर राजनिती करने चाहिए चुनावी राइलियों पर तंच कसा है उनने कहा है कि जगए-जगए से रोनी के रिपोर्ट आ ली है तो मोदी जी मंच से ठाके लगाते हैं जो क्रेक्स करते हैं हसते हैं मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि राहूल ग बंगाल में राहूल जी की सभाव में लोग नहीं आते और बंगाल में पंग्रेस पर्टी का कोई वजूद नहीं बचा तो एक बड़ा मॉडल स्टैंड वो लेते हैं कि चुनावी रैलिया नहीं होने चाहिए फिर यह स्टैंड के समय क्यों नहीं लिया उस समय भी कैसे थी कोरोना पीक पर चल रहा था उस समय भी uruृ परिस्तितिया थी यह डबल स्टैंड pig रिए गाव जैंड का है कि विपक्ष से बात नहीं हो इस यह तो यह है कि इस प्रकार का स्टेंडमेंट देना यह देश के हित में नहीं है क्योंकि AISI के साथ भारत कभी भी बात्चीत नहीं करता और इस प्रकार से स्टेटमेंट देकर हम कही न कहीं अपने देश को अपमानित करने का काम करते हैं लेकिन उसके साथ साथ मानिया प्रदान मंत्री जी सारे राज्यों के मुख्य मंत्रियों के साथ बाचित करते तो क्या सारे मुख्य मंत्री भारती जनता पारटी के है मुख्य मंत्री तो Congress Party के भी है Communist Party के भी है और अलग-अलग Regional Parties के भी है उन सारी Parties के मुख्य मंत्रियों के साथ बाचित याने विपक्ष साथ बाचित नहीं होती जब प्रदान मंत्री जी ने All Party Meeting की उसमें सारी पारटियों के साथ बाचित नहीं होई अब ये बात अलग है कि Congress Party का मानना है कि विपक्ष याने गांधी परिवार और गांधी परिवार के साथ ही सववाद होना चाहिए अगर ऐसा आग्रह होगा तो उसके लिए मुझे ऐसा लगता है कि राहूल गांधी जी को या प्रियंका गांधी जी को या सुनिया गांधी जी को उनके पक्ष का लोग सवा में नेता बनना चाहिए राज्य सवा में नेता बनना चाहिए और उसके बावजुद अगर उनको लगता है कि नहीं नहीं हमारे साथ सववाद होना चाहिए तो मोरी जी ने कहा मना किया है जब वो कोई पत्र बेशते हैं या कोई सववात करने के कोशिश करते हैं तो मोरी जी तो आगे बढ़कर सववात करेंगे पर आपको तो सववात करना नहीं है आपको तो किवल तंश कसना है आपको किवल टिका करना है आपको किवल विरोध करन देना और नसीहत देना कि राजनिती का समय नहीं है आप क्या कर रहे हों कि जनता के समझ में नहीं आता एक दिन सुनिया जी एक दिन रहूल जी एक दिन मनमुहन जी एक दिन स्वयम प्रियंका जी ये सारी चीजे लोग समझ में नहीं आ रहा है लोग समझते देखिए मनमुहन सिंग जी का हमेशा आदर प्रदान मंत्री जी ने किया है भारत सरकार ने किया है और वो जो सही बात कहते है उस बात का आदर भी होता है पर मुझे समझ में नहीं आता कि कभी-कभी शायद पार्टी के दबाव में अगर मनमोन सिंग जी भी राजनेतिक बाते अपने पत्र में लिख दे या narrative तयार करने वाली बाते लिख दे तो फिर उसका जवाब तो सरकार को देना पड़ेगा और सच लोगों के सामने लाना पड़ेगा बागी मैं ऐसा मानता हूँ कि मनमोन सिंग जी के बारे में भारत सरकार के मन में प्रधान मंत्री जी के मन में और सारे मंत्रियों के मन में निश्चित रूप से एक रिस्पेक्ट है एक और के मिला सरकार दावा करने की पुरी वेवस्ता है और तरीकर से सुचारू रूप से सब ऑक्सिजन हो इंजेक्शन हो वैक्सिय हो सब की अपूरती हो देखें इन राज्यों में परिस्तिती अत्यनतर गंभीर हो रही है और ऐसी गंभीर परिस्तिती में जब राज्य सरकार अपनी विफलताओं को चुपाना चाहती है तो बजाए इसके कि केंद्र सरकार के साथ कौर्डिनेशन करे केंद्र सरकार को नीचा दिखाने का प्रयास अफवाय पहलाने का प्रयास गलत बयान बाजी करने का प्रयास य इतने बार इन्होंने गलत बयानवाजी किये, उतने बार उनको मूखी खानी पड़िये, सत्य लोगों के सामने आया है। मैं तो ऐसा मानता हूँ कि अपनी अकर्मन्यता और अकार्यक्षमता को चिपाने के लिए हमेशा केंद्र सरकार के और उगली दिखाना ये बहुत गलत है। मिले हमारा फर्ज है, इसके साथ मोधी जी की सरकार काम कर रही है। मिले के लिए हम लोगडाउन करते हैं। या पिछला लोगडाउन हमने क्यों किया था। क्योंकि उस समय भारत में एक पीपी कीट नहीं बनती थी। भारत में मास्क नहीं बनते थे। भारत में वेंटिलेटर नहीं बनते थे। तो आज हमको अर्थ विवस्ता का भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि लॉक्डाउन में जो सामर्थेवान है, उसको तो कोई फरक नहीं पड़ता, लेकिन जो गरीब है, उसके उपर जो मजदूर है, उसके उपर जो नोकरी पेशा है, उसके उपर इसका असर पड़ता है और आज दिखे, केंदर सरकार ने 20 लाग करोण का पैकेज देकर, हमारे छोटे उद्योकों को, मजोले उद्योकों को, व्यवसाईकों को, फिर एक बार जीवित किया, या उनको एक जीने की नई रहा दी, और ऐसे समय वापिस, अगर हर राज जो लॉकडाउन लगना शुर अगर हो जाएगी, कि वापिस खड़े नहीं हो पाएगे, और इसलिए मुझे ऐसा लगता है, कि लॉकडाउन ये जैसे प्रदान मंत्री जी ने काय, ये बिल्कुल आखरी परिया है, और हम लोगों ने उसका विचार ये बिल्कुल रूटीन की तरह नहीं करना चाहिए। जी नाखपूर चे आहे, त्यान सा एक इंटीग्रेटेड प्रांट राइपूर ला है, काल मी तेंचेशी चर्चा केली, और मी दन्ना विननती केली, कि तुम्हीं मुझे नाखपूर चे आहाथ, और नाखपूर ला अत्ता ओक्सिजन चे आवो शकता है, तर तुम्चा प् कुरुवायला तयार आहो, और मुझे आज मी कलेक्टर कडे जाओ, कलेक्टर साने तेंसा बोलना करूंदील, टैंकर्से कमतर थाय त्यम्हे टैंकर्स चे पुरो थाय, तेंच्या सुबत अमी तेंसा कलेक्टर सायमन सा बोलना करूंदील, विशेषता GSW ले जे जिन्दाल सा आज कि मां उद्या एक टैंकर ते इतना निगेल आणि दर अल्टरनेट डेला एक टैंकर ते नाकपुर ला देतील तर मला सोटे कि तेचमय कही प्रमणात का हुई ना पर नाकपुर ची ऑक्सिजन ची जी कही कमतर ता है ती दूर करता है